हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel new vacancy alert में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली ग्रामीण डाक सेवा में जो 233 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, आप उसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको दोस्तों क्या करना क्या है, इंडिया पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है और कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खोल लेना है और आपको करना क्या है, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। अब आप यहाँ देखिए जो स्टेप्स टू अप्लाई लिखा है, आपको यहाँ आ जाना है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि यदि आपने कभी इसका फॉर्म भरा है तो आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, तो आप सीधे अप्लाई ऑनलाइन पर जाकर बटन पर जाकर आप सीधे अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक इसके लिए कभी अप्लाई नहीं किया है तो आपको करना क्या है, पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। तो चलिए रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद क्या करेंगे, फॉर्म अप्लाई कैसे करते हैं वो देखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर सिंपल सा रजिस्ट्रेशन की बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा दोस्तों। अब देखिए यहाँ ये कह रहा है कि यदि आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं आता तो आप यहाँ पास क्लिक करके मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आप रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो आप यहाँ पास क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब आपको करना क्या है, अब देखिए नीचे आ जाना है, ठीक है। अब अब आपको करना क्या है दोस्तों, फर्स्ट कॉलम ये जो दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर आप क्या भरना है, अपना नाम भरना है, यहाँ पिताजी का नाम भरना है, यहाँ मोबाइल नंबर भरना है दोस्तों, यहाँ आधार नंबर भरना है, यहाँ ईमेल एड्रेस भर देना है, ठीक है। और यहाँ पास डेट ऑफ बर्थ भर देनी है दोस्तों। आपको यहाँ पास से जेंडर सेलेक्ट करनी है, यहाँ पास जेंडर सेलेक्ट करना है, ठीक है। और ये बहुत ईजी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पास से कम्युनिटी सेलेक्ट कर लेना है, O B C S T S C जो आप हैं तो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ पास यदि आप डिसेबिलिटी हैं तो यहाँ पास से येस नो कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पास देखिए, अब जिस स्टेट पे आपने यहाँ पास पास किया है तो आप यहाँ पास सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पास मैं मध्य प्रदेश से हूँ तो यहाँ पास मध्य प्रदेश मैंने टेंथ से टेंथ जो है तो मैंने मध्य प्रदेश से पास की है, एमपी से, तो यहाँ पास मैंने एमपी सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग डाल देना है कि आपने टेंथ कब पास की, ठीक है, तो यहाँ पास से सिलेक्ट कर लेनी है। ओके, फिर आप देखिए यदि आपने सप्लीमेंट्री यहाँ पास तो पास इन फर्स्ट अटैम्प्ट में इन सप्लीमेंट्री यदि आपने पास किया है तो यहाँ पास आप सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है, इस वाले कॉलम में, ठीक है। फिर आपको करना क्या है, फिर नीचे चले जाना है, क्या आपसे साइकिल यदि बनती है तो यस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए, नहीं बनती तो, ठीक है। फिर यहाँ पास वेदर एम्प्लॉयड, यदि आपने कहीं काम किया है तो यस कर दीजिए, नहीं नो कर दीजिए, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा दिख रहा है तो इसको यहाँ पास भर देना है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, ये प्रीव्यू में क्लिक करके आप देख सकते हैं मेरा फॉर्म सही भरा है या नहीं, ठीक है। फिर यहाँ पर फिर I have में क्लिक कर देना है, ये क्लिक कर देना है और आपको क्या कर देना, फाइनली सबमिट कर देना है। ओके दोस्तों, तो कुछ इस प्रकार ये रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करने की प्रोसेस है। ओके, अब चलिए जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा तो आपको करना क्या है दूसरी स्टेप, दूसरी स्टेप मैं आपको बताता हूँ। अब आपको करना क्या है दोस्तों, जब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा तो आपको क्या करना है, सेकंड स्टेज में यहाँ पास फीस पेमेंट वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पास देखिए, यहाँ पास आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ेगा और फीस पेमेंट करने के लिए यहाँ पास बोलेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पास से पेमेंट फीस कर देना है, फिर अगले स्टेप में चले जाना है, ठीक है। जैसे ही आपकी फ़ीस पेमेंट की प्रोसेस कंप्लीट होती है तो आपको थर्ड स्टेप में चले जाना है अप्लाई ऑनलाइन की बटन पे, ठीक है। जैसे ही हम अप्लाई ऑनलाइन की बटन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस सामने आ जाता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पास यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। अब सर्कल अप्लाइंग फॉर, जिस सर्कल के लिए आप क्या करें अप्लाई कर रहे हैं, जैसे हम दिल्ली सर्कल के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर दिल्ली सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हमें यहाँ दिल्ली सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिए, ठीक है। जैसे ही रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे
दोस्तों कुछ इस प्रकार के इंटरफेस खुलेगा। आपको करना क्या है, यहाँ पास डोर हाउस अपार्टमेंट नंबर यहाँ पास आपको भरना है, यहाँ स्ट्रीट नंबर भरना है, यहाँ पास विलेज एड्रेस डालना है, ठीक है, पंचायत डिस्ट्रिक्ट जो भी है यहाँ पास भर देना है, पिन कोड नंबर यहाँ पास डाल देना है। यदि आपके प्रेजेंट एड्रेस और permanent address same to same है तो यहाँ पास आप क्या करिएगा, क्लिक कर दीजिएगा, तो जो यहाँ भरे हैं आप वो सेम टू सेम यहाँ भर जाएगा, ठीक है। आपको दोबारा नहीं भरना पड़ेगा। यदि अलग-अलग है तो फिर आप अलग-अलग भरिए, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पास से in state in which tenth class pass, तो आप जो सिलेक्ट किए हैं पहले एमपी, तो वहीं पास से यहाँ पास आपको क्या करना है, एमपी सिलेक्ट कर लीजिए। मतलब कि जो जिस स्टेट से आपने टेंथ पास किया है वो आप यहाँ पास भर दीजिए, ठीक है। यहाँ पास से आपको क्या करना है, बोर्ड सिलेक्ट करना है। जब आप यहाँ पास क्लिक करेंगे तो एक लिस्ट आ जाएगी और जिस बोर्ड से आपने पास किया है आपको यहाँ पास भर देना है, ठीक है। फिर आप अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पास से सिलेक्ट रिजल्ट टाइप आपको चूज़ करना है। यदि आपका सी जी पी ए था तो आपको यहाँ पास सी जी पी ए चूज़ करना है। जैसे मेरा मार्क्स था तो यहाँ पास मैंने मार्क्स चूज़ किया। फिर इस प्रकार के कुछ हमें नंबर भरने के लिए आ गए, ठीक है। जैसे हमने टेंथ में मैथ में कितने पाए थे, सौ में से एट्टी एट, इस प्रकार कुछ, ठीक है। तो आपको कुछ इस प्रकार भर लेना है। आपको यहाँ पास से जब आप टिक करेंगे तो जो थर्ड लैंग्वेज होती है आपकी वो यहाँ पास चूज करने के लिए आ जाएगी। जैसे हम लोगों की थर्ड लैंग्वेज को क्या थी, संस्कृत थी, तो हम यहाँ पास चूज करके यहाँ पास भर दिए, ठीक है। और उसमें से कितने नंबर पाए थे हम वो भर दिए, ठीक है। और आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके आगे चले जाना है। फिर इसके बाद आता है दोस्तों, आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करनी पड़ेगी। जो जेपीजी मोड में हो और 50 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ओके, फिर यहाँ पास आपको क्या करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, यहाँ टेंथ की मार्कशीट अपलोड करना है और यहाँ पास सप्लीमेंट्री अगर आपने पास किया है टेंथ तो आप यहाँ पास भर दीजिए। ठीक है, यदि आपने नहीं भरा है तो इसको कोई भरने की, यदि आपने जो टेंथ है तो सप्लीमेंट्री पास नहीं की है, फर्स्ट अटेम्प्ट में पास कर लिया था तो आपको इसको भरने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, यहाँ पास भी नहीं भरना है। ओके, अब यहाँ पास सप्लीमेंट्री डॉक्यूमेंट ये अपलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अपलोड में कंप्यूटर सर्टिफिकेट। यदि आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है दोस्तों तो यहाँ पास अपलोड कर दीजिए, अगर नहीं है तो मत करिए, फिर बाद में कर दीजिएगा यहाँ पास। ओके, अब आपको क्या करना है, यहाँ पास से डिक्लेरेशन भरना है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पास से डिक्लेरेशन में सभी में क्लिक कर देना है और आपको आगे चले जाना है कंटिन्यू की बटन पर। डिक्लेरेशन देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पास करना क्या होगा, डिवीज़न सेलेक्ट करना होगा। आपको जितने भी डिवीज़न यहाँ पास सेलेक्ट करना है आप सिलेक्ट कर दीजिए। ठीक है, और आपका जो चयन होगा यहाँ पास तो मेरिट लिस्ट की सूची के आधार पर किया जाएगा। ओके, तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आपको करना क्या हो, यहाँ पास से सेव और प्रिंट निकाल लीजिएगा। ठीक है, और इसको रख लीजिएगा, क्या पता कभी इसकी ज़रूरत पड़ जाए। ठीक है, तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।